नोटबंदी के दौरान सरकार ने देश भर में लोगों को कैशलेस इकोनॉमी अपनाने का आह्वान किया था। इसके साथ ही डिजीटाइजेशन के लिए लोगों को प्रेरित किया जाने लगा। इसके परिणाम भी अच्छे मिले, लेकिन साथ ही इससे एक बड़ा गंभीर खतरा भी उत्पन्न हो गया। आज देश भर में सायबर अपराधों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। सायबर जानकारों का मानना है कि आज प्रति दस मिनट में एक सायबर अपराध को अंजाम दिया जा रहा है।
अभी जो सबसे कॉमन सायबर crime ये है कि जहाँ जो हैकर है वो आपका पैसा लूटे, तो जो बैंक फ्रॉड्स है वो सबसे ज़्यादा है।
सायबर चोरों ने पिछले तीन सालों में अरबों रुपए बैंकों से उड़ाए हैं, लेकिन इन अपराधों को रोकने में सबसे बड़ी बाधा है सायबर कानून। भारतीय दंड विधान में इससे संबंधित विशिष्ट और कड़े कानून नहीं बने हैं। ऐसे में सायबर अपराधियों का मनोबल बढ़ जाता है।
एक बार पुलिस को हैक पुलिस हैकर को पकड़ा तो पुलिस को भी ट्रेनिंग चाहिए, और ट्रेनिंग इंडिया में नहीं लेना चाहिए, ट्रेनिंग वर्ल्ड वाइड लेना चाहिए। और एक बार पुलिस ने वो सायबर क्रिमिनल को पकड़ा तो फिर वो तो वो जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर है वो केस आर्ग्यू करेगा मैजिस्ट्रेट पर, तो वो पब्लिक प्रोसिक्यूटर को भी नॉलेज होना चाहिए सायबर crime के ऊपर, और जो मैजिस्ट्रेट जजेस है उनको भी बहुत ट्रेनिंग चाहिए।
बदलते परिवेश में डिजिटल व्यवस्था लोगों के लिए काफ़ी कारगर साबित हो रही है। ऐसे में जरूरी है कि इसे सुरक्षित बनाया जाए, जिससे लोगों की गाढ़ी कमाई अपराधियों के हाथों में न जा सके। गवर्नेंस now के लिए कैमरामैन करण जेठवा के साथ मुंबई से गणेश देवकर।